क्या पारस को हुई माहिरा के बरताव से जलन? माहिरा ने kiss अनहग किया सिट को पारस के सामने? आखिर ऐसा क्या-क्या हुआ कि माहिरा ने सिट को लगा लिया गले और दिया kiss? और क्यू लगी पारस को मिरची? तो आईए जानते हैं बिग बॉस 13 की कंटेस्टन माहिरा शर्मा रश्मी देशाई को लाइक नहीं करती है ये बात खुद माहिरा शो में कई बार बोल चुकी है लेकिन इस हफते वीकेंड का वार में माहिरा रश्मी देशाई पर बुरी तरह भड़कती हुई नजर आई बेसिकली बिग बॉस 13 के एक्स कंटेस्टन अबु मलेक और सिधार डे ने कहा की पारस के बिना माहिरा शर्मा गेम में कुछ भी नहीं है माहिरा इस बात से काफी सैड हो जाती है और रोने लगती है माहिरा को रोता देखकर सल्मान उनसे उनके लिए स्टैंड लेने के लिए कहते है लेकिन माहिरा की जगप पारस बोलते है कि माहिरा कमजोर नहीं है लेकिन लोगों को पता नहीं ऐसा क्यों लगता है पारस के बोलने पर सलमान उनसे कहते है कि माहिरा अपने लिए खुद भी बोल सकती है इस बात पर रश्मी भी सहमती जताती है लेकिन रश्मी पर माहिरा भड़क जाती है और कहती है मुझे इससे हेट्रिड है माहिरा रश्मी से लड़कर गार्डन एरिया में बैट कर फूट फूट कर रोने लगती है माहिरा को रोता हुआ देखकर पारस और विशाल आदित्य सेंग माहिरा को साइलन कराने जाते है लेकिन माहिरा उन से बात नहीं करती है इसके बाद सधाशुकला माहिरा को समझाने की ट्राइ करते है सधाथ माहिरा से कहते है कि लोगों का काम है कहना तो उन्हें बोलने दो सधाथ के समझाने पर माहिरा का मूड ठीक हो जाता है और वो घर के अंदर जाने के लिए तयार हो जाती है लेकिन गाडन एरिया से घर में जाते हुए माहिरा सिधा शुकला को जोर से गले लगाती है और उन्हें किस भी करती है माहिरा के किस करने पर पारस उन्हें चुडाते हुए कहते है कि शुक्र है पारस ने नहीं देखा लेकिन बाद में पारस माहरा पर गुस्सा करते हुए उनसे पूछते है तुमने सिधात को हग और किस क्यू किया इसके बाद पारस कहते है मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं आया मुझे जलन हो रही थी कुछ देर के बाद पारस दुबारा से इस इधात को किस और हक करने पर माहिरा से सवाल करते है तो इस पर माहिरा कहती है कि मैं दुनिया को दिखाना चाहती थी कि दोज भी किस कर सकते है तो व्यूवर्स आपको क्या लगता है? क्या पारेस होंगे इस behavior से affect? Do let us know. तब तक stay tuned with us.